हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज का हमारा चैप्टर है hindi literature का Meri भी आभा है इसमें, ये लिखा है नागार्जुन ने। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है हमारे कुछ लाइंस, आइए इसे पढ़ते हैं। नए गगन में नया सूरज जो चमक रहा है, यह विशाल भूखंड आज जो दमक रहा है, मेरी भी आभा है इसमें। भीनी भीनी खुशबू वाले रंग बिरंगे यह जो इतने फूल खिले हैं, कल इनको मेरे प्राणों ने नहलाया था, कल इनको मेरे सपनों ने सहलाया था। पकी सुनहरी फसलों से जो अब की यह खलिहान भर गया, मेरी रग रग के सोनित की बूंदें इसमें मुस्काती है। नए गगन में यह नया सूरज जो दमक रहा है, यह विशाल भूखंड आज जो दमक रहा है, मेरी भी आभा है इसमें। यहाँ आभा का मतलब हम कह सकते हैं कांति, और यहाँ पे सोनित का जो शब्द यूज़ हुआ है इसको हम कह सकते हैं रक्त। इसमें कवि ने मेरी आभा से स्वयं की भावनाओं, प्रयासों के साथ ही परम सत्ता को लक्ष्य कर सृष्टि के विकास का प्रतीकात्मक चित्रण किया है। कवि यहाँ कहता है कि स्वच्छ आकाश में जो नया सूर्य चमक रहा है और उसकी किरणें से यह विशाल भूखंड अर्थात पृथ्वी दमक रही है, उसमें मेरी अर्थात परम सत्ता की कांति निहित है। आशय यह है कि परम सत्ता की कृपा से ही सूर्य का चमकना तथा भूमंडल का विकास हो रहा है। इसी प्रकार कवि की भावनाओं एवं प्रयासों को भी प्रतिफलित होने का अवसर मिल रहा है। इस धरती पर भीनी भीनी सुगंध वाले रंग बिरंगे अर्थात अतीव आकर्षण जितने भी फूल खिले हैं, इनका विकास भी परम सत्ता की कृपा से ही हुआ है। इनके शरीर में प्राणों का संचार उस परम सत्ता के कारण ही हो पाया है तथा उसी की मनोकामनाओं में इनका इस तरह विकास हुआ है। इनसे कवि के सपनों की पूर्ति भी हुई है। कवि कहता है कि धरती पर तरह तरह की फसलें सुनहरी बालियों के रूप में पकती हैं तथा उनसे यह संसार रूपी खलिहान भर जाता है। इसमें भी उस परम सत्ता के रक्त की बूंदें चमकती है। भाव यह है कि धरती पर समस्त फसलों का उत्पादन भी परम सत्ता की कृपा से ही होता है। भले ही कृषक आदि परिश्रम करके अपना खून पसीना एक करके फसलें उगाते हैं, परंतु उसमें भी अभिव्यक्त परम सत्ता का प्रमुख हाथ रहता है। इस प्रकार प्रतिदिन प्रातःकाल आकाश में जो सूर्य चमकता है तथा विशाल भूमंडल पर जो नया परिवर्तन दिखाई देता है या नया घटित होता है, वह सब उस परम सत्ता की कांति से भरपूर रहता है। धरती पर मनुष्य जितने भी कार्य करता है ना, जितने परिवर्तन होते हैं इस धरती पर और जितने प्रयासों के प्रतिफल सामने जो आते हैं, उनके मूल में अव्यक्त परम सत्ता रहती है। अतएव समस्त सृष्टि पर उस परम सत्ता की कांति से व्याप्त है। कवि ने यही भाव यहाँ पे व्यंजित किया है। यही है हमारा चैप्टर, नए गगन में नया सूरज जो चमक रहा है, यह विशाल भूखंड आज जो दमक रहा है, मेरी भी आभा है इसमें। इस चैप्टर में ये एक ही पैरा है जो नागार्जुन ने लिखा है। बस यहीं पे हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है। बहुत छोटा सा था ये चैप्टर। I hope आपको समझ में आया होगा। So thank you so much. Video को like and share and comment करना एंड सब्सक्राइब भी करना गाइज। बेल आइकन को भी क्लिक कर देना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो भी आपको पता चल जाए। Okay, thank you.